गठबंधन को जिताने के लिए बहन kumari mayawati नहीं लड़ेंगी चुनाव। बहुजन समाज पार्टी की अध्यक्ष बहन kumari mayawati ने बड़ा ऐलान किया है। लखनऊ में प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान mayawati ने कहा कि मैं जब चाहूं लोकसभा का चुनाव जीत सकती हूं। हमारा गठबंधन बेहतर स्थिति में है और उसकी जीत हमारे लिए सबसे जरूरी है, इसलिए मैं लोकसभा चुनाव नहीं लड़ूंगी, क्योंकि मैं अपने लोकसभा चुनाव पे लड़ूंगी तो मुझे अपनी सीट पे ध्यान देना पड़ेगा और मैं कहीं पूरे देश के ऊपर जो गठबंधन की सियासत चल रही है उसके ऊपर ज़्यादा जरूरी है ध्यान देना। आगे जरूरत पड़ने पर मैं जिस सीट से चा-, चाहूंगी उसे खाली करवाकर लोकसभा की सी सांसद बन सकती हूं। mayawati ने भाजपा पर भी निशाना साधा। उन्होंने कहा, देश के लिए लोग भाजपा की वर्तमान अहंकारी, निरंकुश, जातिवादी और सांप्रदायिक सरकार को उखाड़ फेंकना चाहते हैं। इसी संकल्प के साथ ही यहां उत्तर प्रदेश में बसपा, सपा और रालोद का गठबंधन किया है। गठबंधन अपनी तीनों पार्टियां हर सीट जीतने के लिए पूरे जी जान से लगा हुआ है। माया ने ट्वीट में कहा कि बसपा एक बार फिर साफ तौर पर स्पष्ट कर देना चाहती है कि उत्तर प्रदेश सहित पूरे देश में कांग्रेस पार्टी से हमारा कोई भी कुछ भी किसी प्रकार का तालमेल और गठबंधन आदि बिल्कुल भी नहीं है। हमारे लोग कांग्रेस पार्टी द्वारा आए दिन फैलाए जा रहे किस्म किस्म के भ्रम में कतई ना आए। इस ट्वीट की कोरी ट्वीट करते हुए सपा प्रमुख अखिलेश यादव ने भी इसी बात का समर्थन किया है। ये थी SM news की रिपोर्ट। ऐसे ही ताज़ा तरीन खबरों पर नज़र बनाए रखने के लिए हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। वीडियो के नीचे लाल रंग का बटन दबाएं और घंटी का बटन दबाना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि सभी लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन खबरें पहुंच सकें आप पे सबसे पहले।